कि महिने में जो हर महिने शिवरात्री आती है मैं महिने की हर महिने जो शिवरात्री आती हो शिवरात्री पर अपने गमले में घर में जो मिट्टी हो गमले में मिट्टी हो पेड़ पोधे की जो मिट्टी हो अपने गमले की ही मिट्टी को वहीं पर उपर उठा कर उसी गमले के अंदर शिविलिंग बना कर वहीं पर पूजन करकर वहीं पर उसका भी सर्जन कर दूंगी उसका भी जो पुन्न है उतना ही मिलेगा जितना पार्थिव शिविलिंग के पूजन करा कोई नियम बना लो कि एक महिने में एक बार मुझे पार्थिव बनाना कोई नियम बना लो मै तीन महिने में एक बार पार्थिव बनाऊंगे, कोई नियम बनाऊं कि में छे महिने में एक बार पार्थिव बनाऊंगे, कोई नियम बना लो कि में साल भर में एक बार जो सावन के महिने में शिवरात्री आती है, जैसा आप लोग सब आउनलाइन बनाते ही हो, पार्थिव का मिर्मान पर रहे एक संकल्प अपने बीस टरेई निक संकल्प का प्षल वाबा क्या देगा यह आपको बाद मालूम पड़ेगा वो क्या देगा आपको वह बाद मालूम पड़ेगा जब हम संकल्प ले लेते हैं तो पूरण वह करता अर confess कृल बेल चड़ा कर आऊंगी जिससे बेल पत्र के व्रक्ष की छाओं मेरे मस्तक पर पड़े कहते हैं एक बेल पत्र के व्रक्ष में 33 कोटी देवी देवताओं का निवास होता है जब एक बेल पत्र के व्रक्ष के नीचे हम जाते हैं तो यह समझ लें कि 33 कोटी देवी देवताओ की छत्रचाया में हम पहुच गए 33 कोटी देवी देवताओं की छत्रचाया में हम पहुच यह यह भाव अपने भीतर प्रगट करें 33 कोटी देवताओं के आशिरवाद अमको मिल रहा है उनकी छत्र चाया में उनका अशिर्वाद हमको प्राप्त हो एक संकल पकने भीतर होना चाहिए इंदुमती का संकल पता शिवलिंग का निर्मान करना पूजन करना और उस शिवलिंग को जब तक वह विसरजन निकर दे थी तब तक वह बोलती नहीं खाती नहीं पीती नहीं और कोई बीच में आकर अगर मानलो किसी सेना ने आक्रमन मिकर लिया तो उसको शस्त्र से लड़ने की जरुवत करता हो नहीं पढ़ती तो राजा भीष्मक बिदरबराज भीष्मक सस्त्र लेकर आगे नहीं बढ़ता था कि वली इंदुमती का जो जल करने जाती तींकंदुमति उसके 내्टर की ज्वाला इतनी प्रबल होती थी किसम ने जो सेना आती थी वह जल कर राख जाती थी इसलि नेत्र की जोला इतनी प्रबल होती थी कि सामने जो सेना आती थी, वो जल कर burial हो जाती थी, इसलिए कोई आक्रमण नहीं कर पाता था, इंदुमती का, इतना इतना इंदुमती के संकल्प का फ़ल था, इतना, कोई साहज है शंकर भगवान की भक्ति करना शिवनाम लेना राम नाम लेना कृष्ण नाम लेना भगवान की भक्ति को धारन करना दक्त नाम लेना कोई साधरन है आप जिस भाव से भगवान की भक्ति कर रहे हैं वो भगवान की भक्ति भगवान स्विकार करते हैं केवल मर्त क्यों, लोक में बेट कर भगवान का नाम लेना और उस tख पहुचना को, आजकल के नवभयुबक लड़के बहुत सारे प्रश्न करते हैं, नवभयुबक लड़कों को जान uncle बहुत सारे ऐसे भी आते हैं, मीडिया में भी कि ऐसे ऐसे परश्ण करते हैं कि लगता है अपने को कि क्या परश्ण करा है अभी यहा कथा थी धूलिया में तो एक मीडिया वाले ने परश्ण किया कि आप लोग सनातन धर्म की ध्वजा लेकर आगे चलते हो, कहते हो दिया लगाओ, अगरवत्ती लगाओ, भगवान की पूजन करो, मंदिर जाओ, एक लोटा जल छड़ाओ, भगवान शंकर का नाम लो, क्या भगवान को मालूम पढ़ता है, किसने नाम लिया, क्या उसको प्रा प्रानी देना है, इसमें केला लगाना है, तो एक अक पत्ती को पकड़ कर पानी दोगे, क्या? पानी कहां दोगे? नीचे जड़ तुमने जड़ में पानी दिया, केले की पत्ती में आखरी सिरे तक वो पानी पहुझ गया और पत्ती गिली हो गई एक एक फल में वो पानी पहुझ गया उसके तने में पानी पहुझ गया केले की एक एक पत्ती में पानी पहुझ गया उसकी जड़ में पानी दिया और वो उपर तक पहुझ जाता है उसी तरह जब हम नीचे देव अधिदे महादेव को इस मृत्यु लोक में जग जल चड़ाते हैं तो वो 33 गोटी देवताओं तक पहुंच जाता है एक-एक पत्ती को हम पानी नहीं देंगे जो काते हैं राम अलग हैं, कृष्णा अलग हैं, शिवा अलग हैं दति अलग हैं देवीँ अलग हैं उनमें बेध्वशों सकता है और शीव महापुरान की कत्था कभी बेध्व करना नहीं सिखाती श्यू महापुरान की कत्था कति ये शंकर्भगवान के शिविलिंग पर जो जल चड़ाते हो वो जल एक केवल देवदी देव महादेव को नहीं मिलता वो जल सारे 33 कोटी देवी देव का उंको प्राप्त होता ब्रह्मा विश्णु महेश तीनो उस शिविलिंग के अंतरगत विराजमान है मतापारवती उस शिविलिंग के अंतरगत विराजमान है स्वयम गणेश कार्ति के वहीं विराजमान है अशोक सुंदरी वहीं विराजमान है जया विशहरा शामरीबारी दौतली देव शंकर महादेव को दिया पर पहुचा सब को आप में से कितने लोग हैं जो शंकर जी को रोज एक लोटा जल चड़ाते हैं उठाओ जराग सभी ओ धर लो वापिस धरो वापिस धरो बहुत बड़ी है जाना चाहिए तेरे मंदिर में आना मेरा काम है और मेरी बिगड़ी बनाना तेर यह उसके उपर निर्भर करता हमारा फर्जे हम उसकी दरवाजे तक जाए हमारा फर्जे कि हम उसकी चोखटर एक विश्वास आपके भीतर हो क्या देगा महादेओ यह उसके उपननिर्भान और यह मेरी अमरावती की जीजीओं और मेरे अमरावती के जी जाओं एक बात अपने भीतर उतार कर रखना मेरी बेटी और मेरे बेटाओं यहाँ आए हो खाली तो नहीं जाओंगे यह मेरा विष्वास कहता का खाली नहीं आफा वह खाली नहीं वेश सकता दे देगे हमायें पहुचे ओना खाली नहीं वेशता बस जितना भरोसा जितना विश्वास जितनी दढ़ता धारण कर सकते हो करें इंदुमती जैसी विश्वास, इंदुमती जैसी दढ़ता, इंदुमती जैसा भरोसा आपके भीतर होना चाहिए, क्या शंकर भगवन को जल चड़ाने वाले के शरीर में तेज पुन्ज आ जाता है, क्यों नहीं, शंकर का मंदिर है क्या, शिव का मंदिर क्या है, शिवालय क्या है, भगवान संकर के मंदिर में ये दर्वाजे, ये ताले, तो अब लगना चालू हुए, पहले संकर जी का जो शिवलिंग होता था, वो खुले में रखा होता था, कई बुजुर्ग माता हैं, यहाँ पर बेटी होंगी, बुजुर्ग भाई लोग बेटे होंगे, उनके स्मरण में होगा, तुमारे गाउं में, खेडे में, खेत में, जमीन पर ओटला बना होता था, जिस पर शिवलिंग रखा होता था, मंदिर नहीं होता था, दर्वाजे नहीं होता था, खुला, अमरावती में लाइट की डीपी जो होती है न, लाइट की डीपी, डीपी देखी है न, अरे बोलो तो जम गे, देखा है न, लाइट की जो डीपी होती है, हमारे इधर ऐसा निया में की लाइट की डीपी को बंद नहीं कर सकते हैं, उसको पेक नहीं कर सकते हैं, उ और कोई light की DP खुली है और अचानक जाकर कोई छूले तो current लगेगा की नहीं लगेगा अरे बोलो तो जम के लगेगा ना खुली और कई कई जगा तो लिखा रहता है DP से इती दूरी बना कर चलना पास में से मत चलना नजदीक से मत जाना इतनी दूर से वो DP खीच लेती है और current लग जाता है कई कई डीपियों में इतना बल होता है कि दूर से खीच लेती है हमारे यहाँ जित्ते संकर के शिवाले थे खुल करके से कई कई भगत दूर से भी भगवान का नम लिपोर जारा है तो मेरा महत पूस को खीच लेता मेरा शिवू से खीच लेता व बल बो पावर मेरे देव दित्यों महदेम है क suits अ करता हो शंकर का उपास सको जो शिव का कुणगान करता हो जो शिव भक्ती में डूबा हुआ उसको क्या दुख क्या तक लिए हनवान जी की चोपाई हनवान चाली सा की आप लोग इसमेन करते हैं भूत पिसाच महावीर जड़ाम सनाव नासे रोग हरे सबीरा चपत रंतर हनुमत अमीरा संकट देहन मान चुडा मन क्रम वजन ध्यान जोडा आपने सुनाओगा भूत पिसाच निकट नहीं आवे फिद कि धर जावे भूत पिसाच निकट नहीं आए तुम करते हो कि भूत पिसाच हमारे पास नहीं आए बोलो री जी जी ओ इंद्र कहता है भोत पिसाच मेरे पास नहीं आना चाहिए भगवान विश्णु कहते है भोत पिसाच मेरे पास नहीं आना चाहिए ब्रह्मा जी कहते है भोत पिसाच मेरे पास नहीं आना चाहिए ते तिस कोटी देवता का थे भोत पिसाच मेरे पास नहीं आना चाहिए केवल एक महा देव भोत पिसाच निकट में शिव जी ये कैसे है वो काते हैं जिसको कहीं परमिशन नहीं जिसको मेरा इंविटेशन है उसको मेरा इंविटेशन है केवल एक महादेव ऐसे हैं मेरे पास आओ राच्छस असुर गंधर्व देवता पितर जितने जितने हैं शंकर की अराधना में प्रेत भी लगें भूत भी लगें पिसाच भी लगें कारण शिव महापुरान में बढ़नन मिलता विदेश्वर सहीता में इस पश्ट कहा गया जो शंकर जी को एक लोटा जल समर्पित करता है उस जल का मात्रिस पर्श करकर नेत्रों को भी छुआ लेता है उसकी कत्तर पीड में भूत प्रेत लोग करते गुरुजी हमने आज तक कथाओं में साथ पीड़ी सुनत थी तुम्हें कत्तर पीड़ी कैसे कह देते हो हमने का हम नहीं करें तुम्हें अगर यहां नहीं पढ़ना है तो उज्जेन जाओ उज्जेन के रिण मुक्तेश्वन मंदिर